पारित हुई आयटर नम्बर 21 सड़क परिवन और राजमंताले के नियन्तरन धीन अनुदान की मांगों पर चर्चा अब मैं सड़क परिवन और राजमंताले से समंदित अनुदान की मांग संक्या 86 को चर्चा ता मददान की लिए रहा जाए सभा में उपस्ति जिनमानी सदर्शों के सड़क परिवन और राजमार मंताले से समंदिर अनुदान की मांग पर कटोती प्रस्ताओं परिचालित किये गए यदि वे अपने कटोती प्रस्ताओं प्रस्तूत करना चाहते हैं इस प्रकार प्रस्तूत किये कटोती प्रस्ताओं के कम संक्याओं को दर्शाय के सुची कुछ समय प्रशास सूचना पर लगा दी जाएगी यदि सदेश्टों की उस ची में कोई वी संगती मिले तो वे उसकी सुटना ततकान सवा पतल पर मोजुद अधिकारी को दे दे श्री रेवन्त रेडी जी थांक्यू स्पीकर सर्थ अलाव में तो स्पीक और डिमांड फार ग्रांट और आगल प्रेश्ट्या पर्णों अधिक ट्रुट्टर्ण को पार आगले Państwo सब्सक्राइब करना चाहता हूं सब्सक्राइब करना चाहता हूं सब्सक्राइब करना चाहता है। इसमें जो इन्वेस्टमेंट्स का प्राब्लम हैं सर इसमें जो इन्वेस्टमेंट्स का जरूरी है। प्राइवेट प्लेयर् इसमें इद्वेस्ट करने के लिए कोई आ रहा ही नहीं जो भारत सरकार ने इसमें इंवेस्ट में लगाने में बोट फेल हो गए था आज के तारिक में इसका डिप्ट से 3.3 लाक क्रोज तो 2 परसेंट हिंदुस्तान में जो रोट्स के नेशल आवेस के परसेंटेज इसमें इनका डियू से 3.3 लाक क्रोज मतलब भारत सरकार ने इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोशिश नहीं कर रहा है जिस दिन 2014 यथ्यू इसमेंट घूस बड़ूऑ अभारत सरकार मिश्वा भारत सरकार dise sir, please Sir, can I continue sir? Kindheit, Honorable Minister, please please, please let the house be in order, please yes, Reverend सब्सक्राइब जिए नैशनल है वेरी इंपर्टेंट रोल है यह रोट्स बनाने में भारत सरकार मोदीजी सरकार बनने के बाद बहुत फेल हो गे जिस दिन 2014 and 15 UPS सरकार समाप्त हुआ था तब इनका लोन बारोइंग था 24,000 क्रोर्स माँगर आज के तारीक में 3,30,000 क्रोर्स बारोइंग से सर यह बडन इस इंक्रीज़ अप तू 300% तो 2% के लिए ये 3,30,000 crores borrowing से इसके उपर भारत सरकार ने द्यान देना है और इनके investment में भारत सरकार भी इसमें लागू करना है सर्थ और ये इतना percent increase हो गया जब 2014 and 2015 में लोन के capacity ता 6% आज के तारिक में ये it is increased up to 37% इसलिए हम लोग बारत सरकार से ये कहना चाहता है कि इसमें सरकार के पैसे कुछ डाल कर ये roads बनाने में ध्यान देने का ज़रूरी है सर्थ और इस ये लोन से सरकार बनें तो ये फाइनली ये non-performing asset बनने वाले है सर् ये finance minister जी ने जब announce किया था March 23 तक ये लोग expanded 25,000 km expansion करने में जाने वाले है मार्व हिसाब से अगर March 23 तक अगर 25,000 km अगर national highways बनाना है तो हर दिन 68 km रोड बनाना है सर्थ आज के तारिक में जो development चल रहा है 37 km पर दे मतलब ये तरीका से अगर काम चलेगा तो और 78 साल लगेगा सर इसलिए ये सरकार के time है 24 तक इसलिए ये road works इंप्रूव करने के लिए सरकार द्यान देने का ज़रूरी है सर ऐसे ये जुमला ये देखे तो जो भारत सरकार ने मोदी जी सरकार ने ये किया 2022 तक हर गरीब को घ घर देने का वादा किया था ये जुमला होगे और दूसरा ये किया था फार्मा किसान के इंकम डबल करने के लिए महर आज के तारिक में वो भी नहीं हुआ है ये भी जुमला हुआ है इसलिए ये तीसरा जुमला नहीं बन सकता है और हिंदुस्तान में 100 स्मार्ट सिटीज बनाने के लिए वादा किया था महर अभी तक तो मैं पुरा वर्ल मैप में दून रहा है स्मार्ट सिटीज कहां बना है हिंदुस्तान में तो बना ही नहीं तो ये सरकर जो स्मार्ट प्रामिसेस करते जा रहा है मगर काम में तो नहीं लग रहा है ये जो रोड बनाने का भी वैसे ही नहीं बन सकता है इसलिए सरकर ये काम आगे जाने के लिए ये कुछ काम करने के लिए हम सरकर को हम अड़ईज दे रहें सर्ट और उसके अलावा भी पर हर साल दो करोड नोकरी देने के लिए भारत सरक मोधी सरकर ने वादा किया था आठ साल में 16 क्रोड एंप्लाइम को अगर नौकरी दिये तो हमारे तेलंगाने के लिए कम से कम पचास लाग नौकरी मिलता था मगर तेलंगाना में कोई एकी नौकरी मिला है वो किशन रेडी को मांतरी जी मिला मगर उससे अलावा तेलंगाने में तो कोई नौकरी मिला ही नहीं सर ये सरकार और और इसमें ट्रांस्पोर्ट नैशनल हाइवेस में जो है सर फटी परसेंट वेकंसी से सर अभी सिक्स्टी परसेंट से यह नेशनल हाइवेस डिपार्टमेंट चलाने के लिए कोशिश करें इसमें कास कर CGM to deputy manager in finance cadre range में 50% से लेकर 90% वेकंसी से सर लाक्स अफ क्रोर्स इसमें जो investment लगा रहा है यह investment चलाने के लिए junior accounts officer यह चला रहे सर इसलिए हम लोग सरकार को यह याद दिलाना चाहता है कि यह CGM to deputy manager post immediate recruitment होना ही ता सर क्योंकि इसमें there huge investments अदे junior accounts officer यह system को नहीं चला सकता है इसलिए सरकार इस पे और भी attention देने का ज़रूर यह सर और और सर बारत माला प्रोजेक्ट बारत माला प्रोजेक्ट में मोदी जी ने यह कहा 34,800 km निर्मान 2022 के अंदर करने के लिए मगर अभी तक 7,375 km only बारत माला में काम पूरे हो चुके सर यह तरीका से अगर काम करते गए तो और 27 तक भी यह पूरा नहीं होगा मगर यह सरकार चुना यह मोदी जी को जो सरकार चुनने के लिए लोग मखा दिये 24 तक इसलिए 21 परसेंट बारत माला में काम पूरे है नेर अबोर्ट 80 परसेंट काम पेंडिंग पड़ा हूआ है इसको आगे कैसे लेके जाना यह स्पीड अप कैसे करना है सरकार सोचने का भी जरूरी है सर और उसके अलवा यह सर यह नेशनल असेट्स बेचने में सरकार तो बहुत तेजी से चल रहा है सर अभी तक बुलेट ट्रेइन के बारे में और बाकी के चीज़ों के बारे में आम फ्लाइट्स बेज दिये, सब सारे बेज दिये, हर चीज में प्राइबेट इंवेस्टमेंट्स आ रहा है, मगर नेशनल आईवेस्ट बनाने में प्राइबेट इंवेस्टमेंट्स नहीं ला रहा है सर, मैं ये सरकार से ये पूछना चाहरा हूँ, आपके दोस्तों के आपके मित्र ने जो पोर्ट करीद रहा है एरपोर्ट करीद रहा है हवाईजाज करीद रहा है आपके मित्रों को त्यों फोर नहीं लगाते नेशनल आहिवेस में इन्वेस्मेंट करने के लिए वो वो प्राइवेट प्लेयर्स को इसमें लागू कर सकता है मगर बारत सरकार तो कोशिस नहीं कर रहा है क्योंकि इसमें इंवेश्मेंट लगा के हाइवेस बनाना पड़ता अभी जो बेच रहा है एरपोर्ट सरकार ने बना है अवेजाद सरकार ने करी दा एरपोर्ट भी सरकार ने करी दा जो बनाने के बाद बेचने में सरकार तेजी से चल रहा है सर इसमें भी गाम देने का है सर ऐसी यह जो 2014 and 15 UPSR कर समाप्त हुआ था प्राइवेक इन्वेस्टमेंट इसमें 37 परसेंट था सर मर् 2021 में यह इन्वेस्टमेंट दिक्लेंट तो 7 परसेंट मतलब जब UPSR कर मनमोहन जी प्राइवेक इन्वेस्टमेंट सर 37 परसेंट जब मोदी जी प्राइव मिनिस्टर बना साथ साल के बाद पिच्चे पलेट के देखे तो यह इन्वेस्टमेंट 7 परसेंट को कम हो गए सर इसमें भी सरकार ध्यान देने का ज़रूर यह सर और मेरा एक्सपीरेंस से मैं कुछ कहना चायता हूं सर हर परिवार में दो तरीके के बेटे रहते हैं सर एक परिवार के जो संपती उनको हाथ में आएगा उसको आगे बढ़ाने में और उनका रोशन करने में और उसका जो कमाई आगे लेके जाने के लिए कोशिश करते हैं दूसरे तरीके के है सर दोस्तों के मतलब अच्छे गाड़ी अच्छे दोस्तों और कास कर संपती बेश दे जाता जाएगा तो अभी ये दो बेटों का पहले का मनमों जीए दूसरे जी मोडी मोडी जीए उनके दोस्तों अच्छा के लिए अच्छा गाड़ी के लिए अच्छा ड्रेस के लिए ये सब सारे ये बेचने में लगए सर ये भी सोचना है सर साथ साल में हिंदुस्तान में वही होते जा रह वो अड़्वाइस, अपोजिशन माने या ना माने, सरकार तो मानना ही पड़ेगा, मगर ये सरकार तो जो फिनांस कमिशन, नीति आयोग जो रिकमेंडेशन किये, वो रिकमेंडेशन को कभी भी कंसिदेरेशन में नहीं लिये, सर्थ, I wanted to tell one or two, three examples, सर्थ, नीति आयोग in 2018 has noted that the amount allocated for road maintenance should be at least 10% of the ministry's annual budget, whereas it is only 1.3% total budget, सर, मतलब नीति आयोग आपने बनाये था, वो ये budget में 10% maintenance के लिए allocate funds करने के लिए सरकार को सुझाव दिये थे, मगर ये सरकार allot किये 1.3%, सर, इसके वज़े से ये road maintenance अच्छा तरीका से नहीं हो रहा है, सर, वो अच्छा तरीका से नहीं होने के, और दूसरा भी मैं example ये quote करना चाहरूं, सर, हमारे प्रदान मंत्री जी ने US गया था, उनके कास दोस्त, Trump election campaign करने के लिए, उनको जिताने के लिए, मार वोई ये US में ये investment इतना percentage है, सर, ये budget allocation में 51% road maintenance and repairs के लिए US allocate कर रहा है, सर, whereas in India, मोदीजी सरकार ने 1.3% allocate किये, तो मोदीजी का कास दोस्त, Trump ने उनके US सरकार में 51% budget allocate किया हुए, सर, road and maintenance के लिए, सरकार के negligence से ये problem आ रहा है, सर, ये सरकार maintenance जो नहीं करने के वज़े से, accidents तेजी से चल रहा है, सर, इसमें मैं ये करना चाह रहा हूँ, सर, ये maintenance, 2021 में ये सरकार road maintenance के लिए 81 crores spent किये, सर, नियर अबोट 39,44,909 crores state budget है, इसमें road maintenance के लिए, 2021 में 81 crores utilized funds किये, सर, मतलब, मतलब, union government is neglected the road maintenance, सर, इसके नतीजे, मैं एक World Bank का report अभी कोट करना चाहरा हूँ, सर, according to World Bank, as per recent report of the World Bank, Indian rank is first number of road accident deaths, पूरा दुनिया में road accidents के deaths हो रहा है, India is number one, तो कम से कम ये World Bank report पड़े, तो भी सरकार को पता लागेगा, and moreover, पूरा दुनिया में 1% vehicles और इन इंडिया सर, जितने सारे दुनिया में vehicles है, इंडिया में 1% है, मगर accidents in India 11%, vehicles बहुत कम हैं, accidents 11% हो रहा है सर, इसका मतलब, अपना road maintenance सही तरीका से नहीं हो रहा है, उसके लिए budget allocate नहीं हो रहा है, सरकार ये accidents को देखते हुए, accident casual deaths को आप सरकार ऐसे नहीं ले सकते है, क्योंकि एक परिवार में, एक कोई accident में अगर death हो गए न, वो परिवार का पूरा सर्वनाश हो जाएगा सर, जो परिवार को चलाने वाले, परिवार को बरोसा देने वाले, अगर accident में death हो गए तो, इट से, इट से, crime सर, सरकार के सब, government, deliberately government is doing this crime, committing this crime सर, ये crime को रोखने के लिए भी सोचना है सर, और दूसरे सर, ये, every, each person dying within four minutes, हर चार मिनट को, एक अदमी हिंदुस्तान में, accidents में मर रहे सर, इसका वज़े भी भारत सरकार है सर, ये budget जो, इसका maintenance के लिए, कोई budget allocate नहीं कर रहे, उनके वज़े से, ये सब कुछ सार, सब सारे हो रहे सर, इसलिए हम लोग, ये सरकार से, ये पूछना चाहता है, आप ये national IWES बनाने में, आपका investment का कोई proposal हो ना है, क्योंकि आप पूरा borrowing में के उपर depend हो रहे है, बैंक से जो loan उटा रहे है, वो non-performed asset बनने वाले है, इसलिए सरकार, clearly, budget allocation, budget assurance, एक चीज़ सरकार यहाँ पर बोलना है सर, दूसरा, timeline, time frame, बारत माला के जो road से, 34,800 km बनाने के लिए, वादा किया था, नरेंद्र मोदी जी, आज के तारिक में, 7,375 km बनाया सर, it is only 21%, remaining 84% pending पड़ा हुए, इनका target 2027 बोलना है सर, मैं यह पूछना चाहता हूँ, आप लोगों को mandate मिला है 2024 तक, मगर आप लोग सपना दिका रहे है 2027 का, बाकी का 3 साल तो आपको मोका ही मिला ही नहीं, तो इसलिए सरकार जुमला वादा करते हैं करते हैं, लोगों को wrong direction में लेके जा रहा है, इसलिए इसका भी एक deadline and time frame work होना है सर, और इसलिए ये roads maintenance के लिए budget allocation should be increased, just because of government negligence, all these accidents are happening, government has to take care of these accidents things, budget का भी allocation होना है सर, now please try to conclude, sir sir, sir, मेरा demand इतना है यह सर, यह सरकार बोलने का अलगे, करने का अलगे, यह कहावत है sir, आती का दात काने का अलगे, दिकाने का अलगे, मोदी जी, मोदी जी ने यह कह रहा है कि हम चाय बेचे, sir, आप चाय बेचे, प्रदान मंत्री बने अच्चा है, मार पुरा इंदुस्तान को चाय बेचने में मत लगो sir, एक परिवार में कोई आइक्सिडेंट में देत होगे, तो उनके परिवार राइलवे प्लाटफॉर्म में चाय बेचना पड़ता है, पुरा इंदुस्तान को चाय बेचने में मत लगो sir, आप ये पुरा द्यान देकर, ये पुरा सुदारने का जरूरी है sir, नेशल लाइवेज मस्ट बे इंक्रिश्ट वो अमारे प्रदेश में sir, finally sir, हमारे प्रदेश में, Hyderabad, Vijaywada, Hyderabad is the Telangana capital, Vijaywada, Amaravati is the Andhra Pradesh capital, we have four-lane road sir, उसका six-lane road can sanction, sir, our private player, our roadie, time and again our people and our representatives are representing to the concerned minister, but they least bothered about that Hyderabad, Vijaywada highway, and moreover, Hyderabad and Bangalore, we have only four-lane national highway sir, that is also proposal pending with this union government, that has to be increased up to eight lanes sir, and moreover, Hyderabad, Vijaypur sir, that is also pending sir, Hyderabad to Mannegoda, जो road है, उसको भी आगे लेके जाना है sir, and Maipubnagar, Chincholi, state highway, converted into national highway, but last four years, they have never turned up for that national highway sir, so government immediately, Maipubnagar, Chincholi, national highway road, be immediate banana sir, ये सब सारे चीज़ों के लिए, मैं रप्लाइमांगरां sir, sir, कार से, thank you sir, Thank you Shri Revendra DG, next Shri Jagadabhig Apalji,